Nothing phone one या phone टू है तो उसके अंदर आप notification sound को किस तरह चेंज कर सकते हो। notification sound को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे फर्स्ट टाइम तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। उसके बाद आपको हल्का सा नीचे जाना है, ऑप्शन शो होगा साउंड एंड वाइब्रेट, इस पर टैप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा notification sound का, तो आपको इस पर टैप कर देना है। तो यहाँ पर हम notification sound पर टैप कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर किससे notification sound को चेंज करना है, तो यहाँ पर आपका नथिंग मशीन्स वन हो जाएगा। तो आप इस पर जैसे टैप करोगे और आप यहाँ से अलग अलग तरीके से देखोगे तो यहाँ पर हम इसकी थोड़ी सी साउंड तेज़ कर देते हैं। उसके बाद आप देखोगे हमारा जो कि है यहाँ पर ये साउंड अलग अलग तरीके से आएगा। तो यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ जो स्टाइलिश है इसके अंदर। आप जैसे इसको ऑफ करोगे ना, अगर आपका ये ऑन है साउंड ओनली, इसको ऑफ कर देते हैं। उसके बाद हम यहाँ से चेंज करेंगे तो आपके पास notification आएगा, तो इस तरीके की लाइट है आपकी ओपन होएगी। यहाँ पर आप देखते हो, अभी मैं दोबारा दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको चेंज करता हूँ तो आपके पास notification आएगा। तो अलग अलग टाइप की आपके पास, जैसे आपने यहाँ पर टू पे कर रखी है तो ये लाइट ओपन होगी। तो मैं यहाँ से पीछे चेंज करता जा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देखते हो इस तरीके की आपके पास लाइट आएगी। उसके बाद आपको जो भी लाइट चाहिए आपको बस सेव कर देना है और आपकी साथ के साथ है notification sound भी चेंज हो जाएगा। सिम टू में भी इसी तरीके का है, आप देखते हो यहाँ पर हम इसको चेंज करेंगे। यहाँ मैं जैसे इसको चेंज करता हूँ तो यहाँ पर लाइट आ जाएगी। आपको इसमें से भी कुछ चाहिए तो आपको सेव कर देना। अगर आपको साउंड नहीं, अगर आपको लाइट नहीं चाहिए, साउंड चाहिए ओनली, तो आप इसको ऑन कर सकते हो। तो मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। फिर उसके बाद आप इस पर टैप कर सकते हो my sound. आपने कुछ चीज़ डाउनलोड कर रखी है तो वो आपको यहाँ पर है मिल जाएगी। तो ओनली साउंड का ऑप्शन यहाँ भी आ जाता है। अगर आपको यहाँ पर notification कुछ आपने डाउनलोड नहीं कर रखी तो आप किसको किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको एक बार गूगल से डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पर अपने पहले वाईफाई कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर वाईफाई कनेक्ट, तो यहाँ पर मैं इंटरनेट पर टैप करता हूँ, वाईफाई को ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पर मेरा वाईफाई वो कनेक्ट हो चुका है। उसके लिए बाद अब मेरे को यहाँ पर गूगल पे जाना है और यहाँ पर मैं इसको सर्च करता हूँ notification sound. उसके बाद मैं इसे डाउनलोड कर लूँगा। मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से इसको डाउनलोड करके लगाया जाता है। तो यहाँ पर आप सुन सकते हो। उसके बाद यहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पर टैप कर लेना है और यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और आपका यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। जैसे डाउनलोड होगा उसके बाद आपको यहाँ से, तो यहाँ पर हम फिर से उसी सेटिंग के अंदर जाते हैं और यहाँ पर ऑप्शन जो हो जाएगा हमारा साउंड एंड वाइब्रेट, इस पर टैप कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर notification sound पे टैप कर लेना है। तो यहाँ पर आपको my sound पे टैप करोगे जैसे ही, तो आपके यहाँ पर शो हो जाएगा ऐड न्यू साउंड, इस पर टैप कर लेना है। तो आपने यहाँ पर जो भी डाउनलोड कर रखा होगा सारा का सारा यूज़ हो जाएगा, उस पर आपको एक बार टैप कर देना है। फिर आपको इस तरीके से लगा देना है, सेव कर देना है। इस तरीके से हम यहाँ पे सेव करेंगे तो आप देखते हो यहाँ पर है उसका नेम शो हो जाएगा जो भी हमारी ringtone है, और हमारे यहाँ पर notification sound में वो सेट हो जाएगा। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर notification sound को चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।